जयम आता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुंभ राशी फल 21 नवंबर 2019 दिन वीरवार, कैसा रहेगा आपके लिए? तो आईए, सबसे पहले हम आज का पंचांग जान लेते हैं, आज 21 नवंबर 2019 गुरुवार का दिन है, प्रिश्न पक्ष की नौमीति थी, नक्षत्र पूर्वा फालगुनी, आज का दिशा सूर्य धक्षिन रहेगा, आज सूर्य व्रिष्चिक राशी और चंद्रमा सिंग र मिनट से, तो पहर के 2 बच कर 44 मिनट तक, जी हां, आज आप दिन में कोई भी कारे करें, तो शुप समय और अशुप समय देखतर करें, तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के राशी फल की, सबसे पहले बात करते हैं, आप के लिए आज क्या पॉजिटिव रहने वाला ह आज आप किसी पार्टी में शामिल हो सकते हैं, आप अपने परिवार या मित्रों के साथ कही डिनर या लंच पर जाने का प्लैन बना सकते हैं, कला के शेतर से जुड़े लोगों के लिए समय आज काफी अच्छा रहेगा, और जो लोग अध्यात्मे के शेतर में लगे हैं, उन्हें भी आज अच्छे परिणामों की प्राप्ती होगी, तो चलिए बात करते हैं, आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं, दोस्तों अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय है, इसलिए जम कर पसीना बहाएं, अपने जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परिशानी हो सकती हैं, इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुभवी व्यक्ति से सलहा लेनी चाहिए, तो चलिए बात करते हैं आपके लव लाइफ और पारिवारिक जीवन की प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्साहा देखने को मिल सकता है, एक दूसरे के प्रति सहानुभूती हो सकती है, तथा अपने कामकाश को लेकर अपनी बातों को शेयर आज आप कर सकते हैं, ये दिन आपके लिए अच्छा है, बात करें आज आपका व्यवसाई करियर कैसा रहने वाला है, आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहेगा कारोबार मध्या रहेगा, कारे शित्र में काम की अधिकता रहेगी, और कारोबार में सफलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, विध्यार्तियों के लिए समय अच्छा है, तो चलिए बात करते हैं, आज आपका स्वास्ते कैसा रहने वारा है, आज आपक कर कोई कारें ना करें अन्य था आपको नुक्सान हो सकता है आज आपका शुब रंग रहने वाला है हरा शुब अंक रहने वाला है दो और भागी का मिलेगा आज आपको 75% साथ और आज आपको उपाई क्या करना है आज आप मंदिर में कुम-कुम का दान करें इससे आप आज के सभी कारिया बनते चले जाएंगे इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिस्तेदारों के सब्सक्राइब कीजिए साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों